मुजफरनेगर में गुरुवार को जिलाकारगार में शामली डिस्टिक जज गिरीश कुमार वैशे डीम जसजीत कौर एसपी अभिशेक कुमार मुजफरनेगर जिला विदिक प्राधिकरन सचीव और सिविल जच सीनियर डिवीजन मयंक जैसवाल ने ओचक निरक्षन किया इस दोरान जेल अधिक्षक सीता राम शर्मा अधिकारियों की अगवाई करते नजराये और जेल अधिक्षक सीता राम शर्मा ने सभी को जेल का निरक्षन कराया वहीं पी अलवी से जुड़े रजनी पवार शिवा अजे कौशिक आदे भी मोजूद रहे जेल अधिक्षक सीता राम शर्मा की जिला नियाए धीश गिरीश कुमाय वैशे और डीम शामली जसजीत को और समेत एस पी अभिशेक कुमार शामली ने एक साल के अंदर जिला कारगार की काया पलट करने पर जमकर दारीफ की और उनके सरहानिये कार्रे को जमकर सरा उन्होंने कहा कि जेल में बदलाव से महीला और पुरुष बंदों में आत्म विश्वाश जागरुख हुआ हैं विलोग बाहर आने के बाद सेल्फ डिपेंड हो जाएंगे और समाज में अपनी भागेदारी सुनिश्चित करेंगे इसके इंस्ट्रेक्शन के दौराम हमें बंदियों से बाग कि उनकी समस्यां के संबंग में जोगी समस्या होते हैं इस संबंग में बाग सरते हैं दूसरा आज यहां पर हमने एक कंप्यूटर प्रेसेश्चन कोर्स का शुरुआत की है एंजियों के माद्यम से उसका अउदगाटन भी मानने जनपन नियाद इसमें जिलदगरे मोदे में किया जिसमें बंदी स्पील डेवलमेंट के तहित यहां से जब बहार जाएंगे ब जिसी संकल्पना को देखती है हम लोगों का प्रयास यह है कि जब बंदी यहां से छूट के जाए तो उसे समाज में फिर से सामिल होने में जो ब्यवसाई की बात देता है जो आर्थिक बात देता आती है वो ना आए वो अपना ब्यवसाई कर पाए तो इस तरह से कोई भी वहीं जिल अधिक्षक सीता राम शर्मा ने कहा कि जल्द ही जिलाकारगार के अंदर और भी नएकार्ये एवं बदलाव देखने को मिलेंगे इसके लिए लगतार प्रयास किये जा रहे हैं हर स्तर पर कार्ये किया जा रहा है बाकी बंदियों से बात की गई है बंदियों ने ही वताया कि अब जेल कम और यह आवाज आदा लग रहा है उनको बहुत सुधार है अभी क्रेश बनाया गया है बच्चों के लिए यहां पर और इसी अविसा क्रेश में की गई है सर मोटिवेट करने के लिए और क्या है जिससे की जो महिला बंदिये दोबार से कुछ ऐसे उसमेला जाए जिसे कराइम बढ़े या फरिवारों यहां पर जो हमारे जिसमेंट साहब है इन्होंने अभी शुरू किया है कि रोच सुभे यहां पर चलता है गायतरी मंत्र और ज जो बैरेक्स हैं वो देखे हैं महिलाओं के हमारे जो युवा हैं उनके और जो हमारे यहां पे सजा भुगत रहे हैं उनकी जो समस्याएं हैं वो भी जिलाजजच साब ने नोट करी हैं कहीं पर पेरोकार नहीं मिल रहा है या डेट में लग रही है तो हम लोग कोशिश करे कि उनका जो है समस्याओं का समधान करने हैं जो सामली के एक बंदी है मुझे फणनगर जेल में है तो च्या कोई दिसेज इनके लिए रख रखा हो या कोई इस तरी इस को सब्सक्राइब है हम लोगों ने इंस्ट्रक्शन दी है हाला कि कह दी चाहिए शामली के हो या मुझफ